सेलिब्रिटी लाइफ की मुश्किलों पर बोले रनवीर सिंग उपर आ जाती हैं जिसे उन्होंने खुशी खुशी गले लगाया है रनवीर का कहना है कि ये जम्यदारियां उन्हें उनके पहले प्यार यानी एक्टिंग से दूर नहीं कर सकती रनवीर ने यूज एजेंसी आए एनस से बात करते हुए कहा सेलिब्रिटी का जीवन आसान नहीं है बहुत सारी परिक्षाएं है मोबाई फोन और स्मार्ट फोन आने के साथ ही यह और जटल हो गया है यहां हमेशा सजग रहना पड़ता है कभी कभी तो बहुत अधिक ध्यान देना पड़ता है उन्होंने कहा लेकिन ये सारी चीज़ें आपको आगे ले जाती है अगर आपने कलाकार बनने का नड़न लिया है तो आपकी तरफ नजरे होती है और मैं इस बात को लेकर खुश हूँ की लोगों का ध्यान मेरी तरफ है वर्ष 2010 की फिल्म बैंड बाजा बारात के साथ बॉलिवुड में अपना करियर शुरू करने वाले रंड वीर ने कहा कि बच्पन के दिनों से ही वेह लोगों का ध्यान अपनी तरफ खीच लेते थे हुलिवुड फिल्म डेट पूल दो के हिंदी संसकरण मेरा अनरे नौल के डेट पूल को अपनी आवाज देने वाले अभिनेता ने कहा इसलिए मेरे लिए यह सपना जीने जैसा है लोग लाइम लाइट में आना चाहते हैं इसलिए यदि आपको वहां होने का अवसर मिला है तो आपको इसे सकारात्मा ग्रूप में देखना चाहिए मुझे जीवन के किसी भी पहलू में कोई दवाव महसूस नहीं होता यह पूछे जाने पर कि सेलिब्रिटी स्टेटस के साथ कुछ खास जिम्मेदारी भी आती है और रणवीर इसे संभालना सीख रहे हैं उन्होंने कहा यहां कई ऐसी चीज़ें हैं जिसे आप एक ऐसे व्यक्ति के रूप में कर सकते हैं जो प्रसिब्ध नहीं है लेकिन उसी को सारवजनिक हस्ती हो जाने पर आप नहीं कर सकते मैंने धीरे धीरे समझना शुरू किया लेकिन कभी-कभी इन सारी चीजों के बीच आप सबसे महत्वकून चीज से ध्यान नहीं हटा सकते हैं यानि फिल्मों में अभिनाइक, डेड़ पूल दो के आलावा रनवीर के खाते में जोया अख्तर की गुली बॉय, रोहित शेटी की सिंबा और कभीर खान की 83 भी है बता दें कि इस साल की शुरूआत से ही रनवीर सिंगह और दीपिका पदकौन की शादी की खबरें जोरों पर है पहले जहां इस जोरी के जुलाई में शादी करने की खबरें आ रही थी, अब वहीं खबर है कि यह दोनों इसी साल नवंबर में शादी करने जा रही है हलांकि दीपिका और रनवीर की तरफ से खबर की कोई पुष्टी नहीं हुई है